नॉर्थ इंडिया में जल्द लेगा मौसम करवट और मिलेगी गर्मी से राहत नमस्कार मैं हूँ देवेंद्रू त्रिपाठी और आप देख रहे हैं सकाइमेट विदर रिपोर्ट दिल्ली से लेकर राजस्थान तक इस समय दिन में तेजगर्मी से राहत की आहट मिलने लगी है लेकिन अभी इसके लिए इंतजार करना होगा इंतजार राजस्थान और गुजरात में बेसबरी से हो रहा है क्योंकि जैसल मेर, बाड मेर, भावनगर, भुज और आसपास के शहरों में 38-40 डिगर से तापमान के कारण गर्मी ने जीवन के लिए मुश्किलें खड़ी कर रखी है इन भागों के साथ-साथ नौर्थ इंडिया के अधिकतर शहरों में 9 और 10 अक्टूबर से बदल सकता है मौसम का मिजाद फिलहाल आज हर्याना, पंजाब, दिल्ली, वेस्ट यूपी में मौसम शुष्क और गर्म रहेगा हलांकि पोस्ट मौनसून सीजन में जब तापमान काफी बढ़ जाते हैं तब हवाओं में मौझूद नमी के चलते अचानक क्योमलो निंबस क्लाउड बनते हैं जिसके चलते तेज हवाओं और गर्जना के साथ थोड़े समय के लिए पैची रेन देखने को मिलती है उधर कश्मीर के पास विस्टन डिस्टन बेंस बना हुआ है जिसके चलते कश्मीर के हिली रिजन में वर्पारी हो सकती है हिमाचल प्रदेश में भी हलकी वर्षा होने की संभावना है इस्ट उतर प्रदेश, बिहार और जहार खंड में मौसम की बेरुखी आज भी जारी रहेगी इलाबाद, पटना और आसपास के अधिकांच चहरों में सामान से 3-5 डिग्री ऊपर चल रहे अधिक्तम तापमान के कारण टेज गर्मी का प्रकोग बना रहेगा सिंट्रल इंडिया का रुख करें तो यहां अधिकांच चहरों में मौसम की हल्चल सबसे अधिक रहेगी अरब सागर पर बने विदर सिस्टम के कारण केरल के अधिकांच चहरों में मध्यम से भारी बारिष जारी रहने की संभावना है केरल से सटे तमिलनाडू और कोस्टल करनाटक में भी तेज वर्षा जारी रहने के आसार है अरब सागर पर बना ये सिस्टम लगातार इंटनसीव पाई हो रहा है और माना जा रहा है कि ये साथ या आठ अक्टूबर तक सैक्लोनिक स्टॉम बन जाएगा और ओमान की तरफ जाएगा लेकिन इसके चलते केरल में फिर से तबाही वाली बारिष देखने को भी सकती है स्काइमेट वेदर रिपोर्ट में अभीक लेतना ही ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे